खबर, राजधानी Delhi के Ashram इलाके में घर में घुसकर एक लड़की को गोली मार दी गई है। बताया जा रहा है कि गोली मारने वाला आरोपी लड़की का दोस्त है, उसका नाम Prince है। परिवार वालों का कहना है कि Prince अक्सर इस लड़की से मिलने आता था। बीती रात भी वो मिलने आया और तभी उसने लड़की को गोली मार दी। लड़की गोली मारने के बाद लड़की को गोली मारने के बाद आरोपी फरार हो गया है और लड़की की हालत गंभीर है, उसे अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
राजधानी Delhi में अपराध है कि थमने का नाम नहीं ले रहा है और गोलियां चलना तो जैसे अब आम बात हो गई है। गोली चलने का एक और मामला सामने आया है Delhi के Ashram इलाके में, जहां पर एक बीस साल की लड़की को उसके ही एक दोस्त ने गोली मार दी, जिसके बाद वो गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती है। ये पूरा मामला शुक्रवार देर रात दो बजे के आसपास सामने आया, जब नेहा नाम की वो बीस वर्षीय लड़की अपने घर में मौजूद थी। इसी गली में उसका घर है और चौथे फ्लोर पर वो रहा करती थी। अगर हम घर वालों की माने तो घर वालों के मुताबिक एक Prince नाम का लड़का है जो कि उसका दोस्त बताया जाता है और आए दिन वो नेहा से मिलने के लिए आता था और इसी कड़ी में वो शुक्रवार की देर रात भी नेहा से मिलने के लिए आया था, लेकिन अचानक जब घर वालों ने गोली चलने की आवाज सुनी तो वो सकते में पड़ गए और वो नेहा के कमरे की तरफ भागे। नेहा के कमरे में जब जाकर के देखा तो नेहा को खून में लथपथ पाया और इस पूरी घटना के बाद तुरंत पुलिस को सूचित किया गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने पूरे मामले की तफ्तीश शुरू की तो ये पाया कि Prince नाम का वो शख्स था जो आखिरी बार नेहा के साथ था और उसने ही उसको गोली मारी है। हालांकि घर वालों ने सारी जानकारियां पुलिस को मुहैया कराई हैं और शुरुआती जांच में पुलिस का जो शक है वो Prince पर ही जाता है। हालांकि इस पूरी घटना के बाद Prince फरार बताया जा रहा है और फिलहाल पुलिस उसकी तलाश में जुटी हुई है। इस पूरी घटना के बाद क्राइम ब्रांच की क्राइम टीम भी यहां पर पहुंची हुई है। साथ ही साथ जो लोकल पुलिस है वो भी पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि रात के दो बजे के आसपास ये पूरा इंसिडेंट हुआ था और घर वालों को इसकी भनक भी नहीं लगी थी Prince वहां पर मौजूद है। हालांकि गोली चलने की जब आवाज उन्होंने सुनी तो उन्हें पता चला कि यहां पर कोई मौजूद था। हालांकि इस पूरी घटना के बाद नेहा को गंभीर हालत में ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करा दिया गया है और वहां पर उसका इलाज किया जा रहा है। पुलिस के मुताबिक अब Prince की तलाश भी की जा रही है और जल्द से जल्द उसे हिरासत में लिया जाएगा। साथ ही साथ पुलिस ये भी पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार उसने इस वारदात को क्यों अंजाम दिया। कैमरा पर्सन मोहित कैसले के साथ नरेश बिस्वानी, India News, Delhi.
सिर्फ Delhi ही नहीं, Delhi के पास गाजियाबाद के लोनी इलाके में भी बदमाशों के हौसले बुलंद हैं। यहां पर एक सोलह साल के युवक को गोली मारने का मामला सामने आया है। पीड़ित का नाम विशाल है और वो Delhi के हर्ष विहार इलाके में रहता है। परिवार वालों के मुताबिक इलाके के कुछ लोग उसे अगवा करके लोनी ले गए, जहां उसे गोली मार दी गई। गंभीर हालत में विशाल को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। बीती रात गोली चलने की दो घटनाएं हुई हैं, Delhi के Ashram में और गाजियाबाद के लोनी इलाके में। Delhi में जहां पर एक लड़की को गोली मार दी गई, गोली मारने का आरोप लड़की के ही दोस्त पर लगा है। वहीं गाजियाबाद के लोनी इलाके में एक सोलह साल के युवक को गोली मारी गई है। परिवार वालों का कहना है कि कुछ लोग उसे अगवा करके लोनी ले गए और वहां पर उसे गोली मार दी गई। दोनों ही मामलों में जिन्हें गोली लगी है उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया है गया है और दोनों की ही हालत गंभीर बताई जा रही है।